dalchini का उपयोग एक स्वादिष्ट मसाले के रूप में किया जाता है, लेकिन dalchini के औषधीय गुण के कारण आयुर्वेद इसे एक औषधीय जड़ी बूटी मानता है। dalchini khane ke fayde आपको स्वास्थ्य, त्वचा और बालों संबंधी कई समस्याओं से बचा सकते हैं। dalchini अपनी तासीर, विशेष सुगंध और तीखे स्वाद के कारण लोकप्रिय है। dalchini स्टिक का इस्तेमाल वजन घटाने के लिए विशेष रूप से किया जाता है। dalchini powder के लाभ कैंसर, गठिया, मधुमेह जैसी गंभीर बीमारियों के लिए भी होता है। dalchini के नुस्खे dalchini के लाभ इसे बहुत ही दिलचस्प बना देते हैं। dalchini का प्रयोग औषधि के रूप में छाल, पाउडर, चूर्ण और dalchini के तेल के रूप में किया जा सकता है। वेट लॉस यदि आप अपना वजन घटाना चाहते हैं तो dalchini powder एक अच्छा विकल्प हो सकता है। dalchini powder में एंटीऑक्सीडेंट की उच्च मात्रा होती है, जो वजन घटाने में हमारी मदद कर सकते हैं। dalchini के गुण शरीर से न केवल विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालते हैं, बल्कि शरीर में जमा अतिरिक्त फैट को दूर करने में भी मदद करते हैं। डायबिटीज नियमित रूप से dalchini powder का सेवन करना मधुमेह रोगियों को फायदा पहुंचा सकता है। dalchini के पाउडर में रक्त शर्करा के स्तर को कम करने की क्षमता होती है। यदि उचित मात्रा में dalchini का उपभोग किया जाता है तो यह लगभग 24 प्रतिशत तक रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित कर सकता है। रिड्यूस कोलेस्टेरॉल शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल की उच्च मात्रा कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं को जन्म दे सकती है, लेकिन इस प्रकार की समस्याओं से बचने का सबसे आसान उपाय dalchini का सेवन करना हो सकता है। dalchini powder में कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने वाले गुण होते हैं। खराब कोलेस्ट्रॉल धमनियों में अवरोध पैदा करके रक्त परिसंचरण को बाधित कर सकता है, जिससे हृदय संबंधी समस्याएं हो सकती है। गठिया के लिए cinnamon में बहुत सारे पोषक तत्व और खनिज पदार्थ भरपूर मात्रा में होते हैं। dalchini के तेल के प्रयोग से आप गठिया के लक्षणों का इलाज कर सकते हैं। dalchini खाने के लाभ गठिया के दर्द और सूजन को प्रभावी रूप से कम करने में होते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि dalchini चूर्ण में विभिन्न प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं, कोशिकाओं की सूजन और दर्द को नियंत्रित करने में मदद कर सकते हैं।